गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमारे जो एयर कंडीशनर में Auto clean का फीचर होता है ये क्या होता है, किस तरह से काम करता है और फीचर को आपको कब इस्तेमाल करना चाहिए। साथ में बात करेंगे इस फीचर से जुड़ी हुई कई सारी गलतफहमियों के बारे में। तो गाइज़, यहाँ पे फॉर द एग्जांपल मेरे पास में है LG का dual inverter that ton air conditioner. इस एसी का आपको बाइंग लिंक या फिर इसका डिटेल्ड रिव्यू नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब ये जो एसी है गाइज, इसके अंदर Auto clean का फीचर सपोर्टेड है। हालांकि कई जो ब्रांड्स हैं वो इसका नाम बदल देते हैं और इसी फीचर को Magic Clean या फिर Blow Dry फीचर भी कहा जाता है। काम करने का जो तरीका है वो लगभग सेम ही रहता है। तो आइए जो फीचर है इसको हम एक्टिवेट करते हैं और इसके लिए हमें ध्यान देना पड़ेगा इसके रिमोट पे। तो मैं फोकस जो है बना लेता हूँ और रिमोट के ऊपर गाइज़ यहाँ पे आपको मिलता है फंक्शन का बटन। तो ये जो है मैं दबाता हूँ और यहाँ पे देखिए आप डिस्प्ले के ऊपर कुछ एडिशनल फंक्शंस जो हैं वो ब्लिंक करने लगे। अब मेरे एसी के अंदर एक ही फंक्शन सपोर्टेड है, दैट इज़ Auto clean. तो ये वाला जो ऑप्शन है ये यहाँ पे ब्लिंक कर रहा है। अगर आपके एसी में इसके अलावा कोई और फंक्शन सपोर्टेड हैं तो वो भी सारे फंक्शन जो हैं वो यहाँ पे ब्लिंक करके आपको बताए जाएंगे। तो आइए मैं एक और बार इसको दबाता हूँ। तो ये मैंने दबाया फंक्शन, ये जो आइकॉन है ये ब्लिंक कर रहा है और मैं ये सेट वाला जो बटन है ये दबा देता हूँ। और जैसे ही हमारे एसी में से जो बीप का साउंड आया और हमारे रिमोट के डिस्प्ले के ऊपर ये जो Auto clean का जो आइकॉन है या फिर जो सिंबल है, देखिए ये स्टेबल हो गया है। मतलब अभी हमारा जो Auto clean फीचर है ये एक्टिवेट हो गया है। लेकिन यहीं से गाइस स्टार्ट होती हैं कई सारी गलतफहमियाँ। अब पहली गलतफहमी ऐसी होती है कि सर आपने बताया कि ये जो फीचर है हमने ऑन किया लेकिन एसी में तो कुछ हो ही नहीं रहा है। तो पहली गलतफहमी ये है कि यार मेरा जो Auto clean का जो फीचर है ना ये तो चलता ही नहीं है या फिर मेरे एसी का Auto clean ख़राब हो चुका है। ओके, ये हो गया पहला प्रॉब्लम। अब बात करते हैं दूसरे प्रॉब्लम की। तो दूसरा प्रॉब्लम ऐसा है कि जैसे ही कई लोग ये जो फीचर है इसको एक्टिवेट कर देते हैं उसके बाद में उनको ऐसा लगता है कि ये जो फीचर है ना Auto clean ये चल रहा है और एसी को जो है वो चलने देते हैं चलने देते हैं और कई घंटे जो है रुकने के बाद में उनको पता चलता है यार Auto clean तो जो है वो चला ही नहीं, तो कुछ हुआ ही नहीं हमारे एसी के अंदर। ठीक है, तो ये दोनों भी जो इश्यूज़ हैं इनका सॉल्यूशन बहुत ही सिंपल है, लेकिन ये सिंपल जो इन्फॉर्मेशन है ये कई लोगों के पास में नहीं होती। तो मैं आपको बताता हूँ कि ये फीचर एक्चुअली एक्टिवेट किस तरह से करना है। ओके, तो सबसे पहले हमने रिमोट से इसको सेट किया, तो ये यहाँ पे सिर्फ सेट हुआ है, ये अभी एक्टिवेट नहीं हुआ है। तो एक्टिवेट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा इस फीचर को कि ये जो आपका एसी है जो अभी फ़िलहाल वर्क कर रहा है, जो कूलिंग मोड में है, इसको आपको एक्चुअली ऑफ़ करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये जो पावर बटन है इससे मैं एसी को ऑफ़ करता हूँ। आप ये एसी का जो डिजिटल डिस्प्ले है ना इसके ऊपर ध्यान दीजिएगा।
ओके, तो ये जो एसी है गाइस इसको मैंने ऑफ़ किया और जो डिजिटल Display है उसके ऊपर CO मतलब क्लीनिंग ऑपरेशन ऐसा लिखा हुआ आया। तो अभी जो है गाइस वो सही मायने में हमारा जो एसी है ये क्लीनिंग मोड में चला गया है। और ये जो क्लीनिंग मोड है ये लगभग ट्वेंटी टू थर्टी मिनट्स, मतलब करीब करीब आप कह सकते हैं आधा घंटा जो है ये क्लीनिंग मोड चलेगा। और ये क्लीनिंग मोड क्या करता है कि आपके एसी का जो है Blower चला के इसके इंडोर यूनिट में जो भी मॉइस्चर इकट्ठा होता है, क्योंकि गाइस हमारा जब इंडोर यूनिट कूलिंग करता है, जब इसमें कंप्रेसर ऑन होता है, तब इसके अंदर लगी होती है इवेपोरेटर कॉइल। और वो जो इवेपोरेटर कॉइल है बिल्कुल उसी तरह जिस तरह से हमारे एक ठंडे पानी के ग्लास के ऊपर मॉइस्चर कंडेंसेशन जमा होता है, उसी तरह का जो मॉइस्चर है वो इन कॉइल्स के ऊपर आता है। और वो मॉइस्चर अगर हमारे एसी के अंदर कई दिनों तक रह जाता है तो उसकी वजह से क्या होता है कि हमारे एसी के अंदर के ये जो कॉइल्स हैं जिसको एवापोरेटर कहते हैं, इसके ऊपर कई सारे जो है वायरस, बैक्टीरिया या फिर फंगल ग्लो ग्रोथ जो है, कई बार हम काई कहते हैं, यार एसी के अंदर काई लग गई, तो काई लग जाती है तो बहुत जो है एक गंदी बदबू भी आने लगती है एसी में, तो वो सारे जो प्रॉब्लम्स हैं वो आने लगते हैं। तो यही जो प्रॉब्लम है इसकी जो जड़ है दैट इज़ द मॉइस्चर, इसको जो है ये क्लीनिंग ऑपरेशन या फिर आप कह सकते हैं जो ये Magic Clean का फंक्शन है इसको ये ख़त्म करता है। तो ये क्या करेगा कि अभी जो है आधे घंटे तक इस Blower को स्लो स्पीड के ऊपर चलाएगा और एसी के अंदर जितना भी मॉइस्चर है, जो नमी है, उसको ये ख़त्म कर देगा, इसको ये ड्राई कर देगा। तो कुछ इस तरह से जो है ये हमारे एसी का Auto clean फीचर जो है वो चलता है। अभी बात करते हैं कि ये फीचर आपको कब यूज़ करना है। गाइज़ ये फीचर उन लोगों के लिए ज़रूरी है जो एक ज़्यादा ह्यूमिडिटी वाले एरिया में रहते हैं। कोस्टल एरिया में अगर आप रहते हैं तो इस फीचर को आप हर हफ्ते इस्तेमाल कीजिए। अगर आपका एसी का यूज़ नॉर्मल है और अगर आप एक नॉर्मल इलाके में रहते हैं तो इस फीचर को आप एटलीस्ट महीने में एक बार यूज़ कीजिए ताकि आपका जो एसी है इसकी हेल्थ बनी रहे, इसमें से बदबू वगैरह ना आए। और ख़ास करके मैं एक बोनस टिप देना चाहता हूँ गाइज़, अगर आप कहीं बाहर जाने वाले हैं ऑन सर्टन वेकेशन या फिर आपके एसी का जो यूज़ है ये पूरा हो जाता है कि हाँ अभी जो गर्मी का सीज़न है ना वो जा रहा है तो अभी हम एसी का यूज़ जो है वो बंद कर देते हैं, तो ऐसे सिचुएशंस में आपको बिना भूले ये वाला जो क्लीनिंग ऑपरेशन वाला जो मोड है या फिर ये जो Auto clean है इसको यूज़ करना है ताकि बचा कुचा जो भी मॉइस्चर है आपके एसी का वो निकल जाए। तो इस तरह से आपकी जो एसी का जो हेल्थ है ये बरकरार रहेगा। अब बात कर लेते हैं हम दूसरे गलतफहमी की। तो दूसरी गलतफहमी ये है कि कई लोगों को Auto clean ये इतना ज़्यादा मार्केट किया जाता है और इसका जो है इतना बोलबाला होता है मार्केट में कि क्लीन मतलब ओहो, तो लोगों को ऐसा लगता है कि एसी के अंदर जो डस्ट फिल्टर होते हैं, ठीक है, मतलब इसके अंदर जो फिल्टर मीडिया होता है इसको ये क्लीन करता है। तो गाइस ऐसा नहीं है, जैसा कि मैंने आपको समझाया कि ये सिर्फ मॉइस्चर इवेपोरेट करने का जो काम है वो करता है। ये जो डस्ट फिल्टर है ये आपको खुद ही निकाल के मैन्युअली साफ़ करना पड़ेगा, उसमें कोई राहत आपको इस फीचर की वजह से नहीं मिलेगी। हालांकि मैं जो है आपको एक छोटी सी राहत दे सकता हूं, अगर आप इस एसी के डस्ट फिल्टर आसानी से क्लीन करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो है एक कार्ड आएगा, इस गाइड को फॉलो करके आप इसके जो डस्ट फिल्टर हैं वो बड़े आसानी से साफ़ कर सकते हैं। उसके अलावा गाइज़ यहाँ पे एक कार्ड आएगा, अगर आपके एसी में से भयंकर बदबू आ रही है और वो इस तरह के ऑटो क्लीनिंग फीचर को यूज़ करने के बाद में भी नहीं कम हो रही है तो ये वाला जो वीडियो है इसको देख के आपके एसी में जो भी बैड स्मेल है उसको आप भगा सकते हैं, उसको निकाल सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही guys. I hope you like the video. Take care and have a nice day.